हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त नरवीर सिंह जाडेजा। आपका खूब खूब स्वागत है हमारे channel C B Z printer tech solution में। आज मैं आपके लिए एक बिल्कुल नया प्रोडक्ट लाया हूं। जो एग्जिस्टिंग आप पहले से यूज़ कर रहे थे जितने प्रिंटर फोर कलर के, उसमें एक परेशानी यह आती थी कि direct P V C card printer को सपोर्ट नहीं कर रहा था। तो हमने उसका एक समाधान निकाला। लेकिन पहले मैं आपको समझा दूं कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो है सेंटर फीडिंग प्रिंटर के लिए ही है। मैं आपको पहले बता देता हूँ कि सेंटर फीडिंग प्रिंटर क्या होता है। अभी मेरे पास जो एग्जिस्टिंग प्रिंटर है मेरा L three one five zero है, जो सेंटर फीडिंग प्रिंटर है। उसका मैं बताता हूँ कि जो पीछे का जो सेटिंग है, जो सेंटर में फीडिंग होता है। अब ये प्रिंटर का फीडिंग साइड में नहीं होता। मोस्टली पुराना जो डिज़ाइन था उसमें साइड में फीडिंग होता था, इसमें आपको सेंटर फीडिंग करना है। इसको बोलते हैं सेंटर फीडिंग प्रिंटर। ये जो प्रिंटर है वो अलग अलग तीन चार ब्रांड में आते हैं। अगर आपके पास ये वाला प्रिंटर है जिसमें सेंटर फीडिंग होता है तो आप हमारा प्रोडक्ट आसानी से यूज़ कर सकते हैं। अब हमारा प्रोडक्ट यूज़ कैसे करना है और वो कैसे आपको काम लगेगा उसका मैं आपको सॉल्यूशन बताता हूँ। सबसे पहले हमारा जो प्रोडक्ट आएगा इस बॉक्स में आएगा। ये परचेस करने के लिए आपके पास अमेज़न का ऑप्शन भी अवेलेबल है, हमारा वेबसाइट का भी ऑप्शन अवेलेबल है और आप डायरेक्ट भी मंगवा सकते हैं। हमारा वेबसाइट का पूरा डिस्क्रिप्शन हमने दे रखा है डिटेल में, उस पर जाके भी आप परचेस कर सकते हैं। अभी मैं आपको प्रोडक्ट बता रहा हूँ कि एक्चुअल प्रोडक्ट कैसे काम करता है, प्रोडक्ट है क्या। कि हमारा प्रोडक्ट इस बॉक्स में इस तरह से आएगा। इसमें दो चीज़ मिलेगी, एक तो प्रिंटेबल मीडिया मिलेगा और एक कोटिंग मीडिया मिलेगा। उसको कैसे यूज़ करना है अभी मैं बता रहा हूँ। अभी अभी जो मैं प्रिंट करके आपको दिखा रहा हूँ उसमें हम लोग हेल्प ले रहे हैं हमारे software C B P V C printing solution की। ये सॉफ्टवेयर से आपका बहुत सारा काम आसान हो जाता है। अगर आप एग्जिस्टिंग कोई और चीज़ से कर रहे हैं तो भी चलेगा, लेकिन हमारे सॉफ्टवेयर की हेल्प से आपका काम एकदम फास्ट हो जाएगा। ये हमारा जो सॉफ्टवेयर है C B P V C printing solution, मैं आपको दिखा रहा हूँ। उसमें सबसे पहला जो हम काम कर रहे हैं उस सॉफ्टवेयर को, उसमें हमारे पास दो ऑप्शन है। एक पी डी एफ का ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन जे पी जी का है। इसके अलावा स्कैनिंग का भी ऑप्शन है। इस सॉफ्टवेयर को कैसे यूज़ करना है, ये सॉफ्टवेयर आपको कहाँ से मिलेगा, पूरा डिटेल हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप एग्जिस्टिंगली यूज़ कर रहे हैं तो आपको मालूम है। अब उसमें नया एक और ऑप्शन सेलेक्ट कर रहे हैं। अभी हमारा जो प्रोडक्ट कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको समझा दूंगा। उसके बाद कोई दिक्कत है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। सबसे पहले हम ओपन करेंगे प्रिंट फ्रॉम पी डी एफ। जिस पी डी एफ को हमें प्रिंट करना है ओपन कर रहे हैं हम लोग। अब हमारे पास दोनों कार्ड रेडी है प्रिंट करने के लिए, फ्रंट और बैक। अब आपका जो वाइट मीडिया है उसको हम लोग को प्रिंट करना है। ये मीडिया दोनों तरफ सेम है, ठीक है। नॉर्मल कार्ड की तरह ही डालना है, उसमें कोई स्पेशल नहीं है। अभी इसको हमने एक नॉर्मल कार्ड की तरह अंदर इंसर्ट कर दिया।
अभी हमें दो चीज़ें प्रिंट करनी है, फ्रंट और बैक। हम लोग जा रहे हैं अभी फ्रंट में, हम प्रिंटर सेलेक्ट करेंगे, प्रिंटर की प्रॉपर्टी में जाना है। अभी हमारे पास जो प्रिंटर है L three one five zero, हम उसकी प्रॉपर्टी के हिसाब से मैं आपको समझा रहा हूँ। पेपर साइज लेना है four by six, plain paper जो है उसको करना है मैट, क्वालिटी जो है करना है हाई, और यहाँ से खास आपको याद रखना है कि बॉर्डर लेस सिलेक्ट करना है। बॉर्डर लेस सिलेक्ट करने के बाद ही वो पूरा प्रिंट कर पाएगा। बॉर्डर लेस, एप्सन मैट और क्वालिटी हाई, ये तीन चीज़ें सिलेक्ट कर लिया आपने। चार बाई छः की सेटिंग हमने रखी है। अब इसको हम ओके का कमांड देते हैं। अभी आपने देखा हमारा फ्रंट साइड प्रिंट हो गया है। <clears throat> अभी इसको हमें बैक में प्रिंट करना है। एक खास ध्यान रखना है, जो आपको मिला प्रिंट प्रिंट आउट आया नीचे, उसको टर्न कैसे करना है। उसको ऐसे टर्न नहीं करना है, उसको साइड में टर्न करना है। आपको ये याद रखना है कि जो पोर्शन वाइट है ऊपर का, वो ऊपर की तरफ ही रहना चाहिए। तो इसको हम लोग साइड में टर्न करेंगे। आप देख सकते हैं ये पोर्शन ऊपर है, हम इसको हम डाल रहे हैं। अब हम प्रिंट कर रहे हैं बैक साइड, जैसे फ्रंट किया था वैसे ही बैक साइड करनी है। फिर से मैं बता देता हूँ, चार बाई छः का ऑप्शन है, बॉर्डरलेस रखना है, क्वालिटी पेपर की है वो मैट रखनी है और हाई रखना है। देखिए आगे और पीछे दोनों प्रिंट हो गया है। अब देख एग्जैक्टली आगे ये बैक साइड प्रिंट हो गया, एग्जैक्टली अपना फ्रंट साइड भी प्रिंट हो गया। अब जो नेक्स्ट प्रोसेस मैं आपको समझा रहा हूँ, जो पहले ये जो प्रोडक्ट है उसको हमें दो कोटिंग लगाने हैं। ये मैंने बताया था कि हमारे बॉक्स में आपको दो चीज़ें साथ में मिलेगी, एक वाइट मीडिया मिलेगा प्रिंटेबल और दो कोटिंग मिलेगी। ये कोटिंग जो है वो नॉर्मल लैमिनेशन नहीं है, ये स्पेशल कोटिंग पेपर है जो इसके साथ मेल्ट हो जाएगा। इसमें आपको दोबारा समझाता हूँ कि हमारा जो कोटिंग है वो इस तरह से आता है, लेकिन आपको याद रखना है कि जो फैट अंदर का जो पोर्शन है वो ग्लोसी नहीं होना चाहिए, ग्लोसी पोर्शन है वो बाहर की तरफ रहना चाहिए। आपको फिर से देख पा रहे हैं कि जो ग्लोसी पोर्शन है वो बाहर की तरफ आएगा और जो रफ है वो अंदर की तरफ रहेगा। अभी इस प्रोडक्ट को इसके बीच में रख रहे हैं हम लोग।
अब मैं जब बताया इस तरह से इसको मैं प्रिंट आउट को बीच में रख दिया है और दो कोटिंग साइड में लगा दी है। मैंने बताया, फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ, ग्लोसी बाहर की तरफ होना चाहिए और रफ है वो अंदर की तरफ होना चाहिए। अब इसको हम मशीन से पास कर रहा है। टेम्परेचर हमने वन एटी पे सेट कर दिया है, ठीक है। ये अभी रेडी दिखा रहा है। अब जो हमारा कार्ड है कस्टमर को देने के लिए रेडी होने के एक स्टेप दूर है। अब आप देख सकते हो कार्ड का एकदम परफेक्ट पूरा शाइनिंग आ गया है, ठीक है, और कार्ड एकदम बिल्कुल हमारा तैयार हो गया है। अब आप एक चलो तीन साइड हमारी रेडी हो गई, एक साइड हमें सेट करनी है, ठीक है। अभी हमारा कार्ड एकदम सॉफ्ट है, मटेरियल जो एकदम हार्ड है, लेकिन फिर भी कटिंग करने में आपको कोई इश्यू नहीं होगा। इसको आप आसानी से मैन्युअली काट सकते हैं। अब ये हमारा कार्ड नॉर्मल कार्ड की तरह बन गया है। अब जो बेसिक हमारी रिक्वायरमेंट होती है वो कॉर्नर कट की है। इस कॉर्नर कट की हेल्प से उसको आप काट सकते हैं। इसमें हम छोटा वाला ऑप्शन साइज रख रहे हैं फोर are. अभी आपका कार्ड हंड्रेड परसेंट रेडी हो गया है कस्टमर को देने के लिए। पहले मैं एक बार और बता दूं कि ये हंड्रेड परसेंट स्क्रैच प्रूफ है, इस पर स्क्रैच का कोई असर नहीं होगा। इसको आप पानी में डाल देंगे, पंद्रह दिन पड़ा रहेगा, कोई भी इशू नहीं होगा। ये वाटर प्रूफ है। और चूँकि हमने आपको बताया कि जो प्रिंट किया है वो हमने वाइट मीडिया पे किया है, ये वाइट मीडिया है जो इसके अंदर है, उस पर आगे पीछे प्रिंट है, वो पूरा अभी सैंडविच हो गया है। इसके ऊपर दो मोटे लेयर लग गए हैं। दो मोटे लेयर लगने की वजह से ये कार्ड एकदम हार्ड हो गया है। और दूसरा कि इस कार्ड को आप आराम से कस्टमर को देंगे तो इस पर कोई परेशानी नहीं आएगी। मार्केट के मुकाबले कार्ड भी आपका हार्ड हो गया है, उसकी क्वालिटी भी अनबीटेबल हो गई है। मैं आपको दो कार्ड की कंपैरिजन समझा रहा हूँ। एग्जिस्टिंग जो कार्ड अभी हमने बनाया वो कार्ड और जो मार्केट में अवेलेबल जो pvc card है, ब्लैंक पीवीसी हम लोग ले आते हैं, उसकी और उसके कंपैरिजन में समझा रहा हूँ। देखिए दोनों की मोटाई एक तरह से सेम हो गई है और थिकनेस क्वालिटी वाइज भी ये दोनों में कोई मुकाबला नहीं, क्योंकि इस प्रॉब्लम में इस कार्ड में एक ये इशू आ सकता है, इस पर कोई कोटिंग नहीं है, तो इस पर ये जो प्रिंट आउट है ये निकलने का अंदेशा रहता है, आगे का या पीछे का। ये मोस्टली ये कार्ड क्या हमारे जेब में पड़े रहते हैं, तो थोड़े दिनों बाद धीरे धीरे क्या इंप्रेशन मिट जाता है, ये इंप्रेशन पूरा धुंधला हो जाता है। जबकि इस कार्ड में वो कोई गुंजाइश ही नहीं, क्योंकि इस कार्ड में जो इंप्रेशन है उसके ऊपर पूरी कोटिंग लगी हुई है, तो ये इसका इंप्रेशन मिटने का कोई चांस नहीं। तो कहने का मतलब है कि ये चीज़ इसके मुकाबले बिल्कुल खड़ी रहती है और आराम से आप कस्टमर को दे पाएंगे, उसमें आपको कोई इशू नहीं रहेगा। इसकी शाइनिंग भी आप देख रहे हैं, एकदम प्रॉपर शाइनिंग है। इसकी थिकनेस भी आप देख पा रहे हैं। Thank you.